Hello everyone, Canada day by day change कर रहा है immigration के सेक्टर में चाहे वो spousal visa की closing को लेकर हो चाहे वो international students का जो quota है उसको limited करना हो पट recently Canada के जो immigration minister हैं उन्होंने press conference की उसका मैं link भी description में देदूँगा ताज वो आप पूरी news देख सकते हो बट इस video में मैं उसका conclusion आपको बताऊंगा के Canada ने दो बड़े change की हैं एक तो है temporary foreign worker के लिए और दूसरा है visa quota को लेकर पहले उन्होंने student visa का quota बताया था के इतने student visa Canada issue करेगा और उनके पास बहुत जादा student हो रहे हैं इसलिए वो कोटोती करेगा और limited number of application लेगा बट अब नया change Canada ने किया है कौन सा वो नया change है वो discuss करेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम इश्यक की तरह मेरी request है अगर आप हमारी चैनल पर first time visit कर रहे हो चैनल को ज़रूर subscribe करना like ज़रूर करना और किसी भी तरह की visa filing में help चाहिए तो number यहां पर flash कर रहा है tourist visa हो गया work permit वाले होगे जो temporary foreign worker है जितनी भी temporary steam है उनका जो quota है वो 5% कम कर दिया जाएगा आने वाले तीन साल में क्योंकि Canada के immigration minister का मानना है कि यहां पर बड़े numbers में foreign worker आ रहे हैं जिससे जो local natives हैं उनको problem आ रहे हैं अब यह उनका opinion है तो यह बड़ी update है जो foreign worker है वो भी आएंगे दूसरा बड़ा change है जी temporary foreign worker को ही लेकर है कि पहले LMI की जो validity थी labor market impact assessment वो एक साल होती थी आप एक साल तक LMI को use कर सकते थे बट फस्ट मही से Canada ने यह बड़ा change किया है अगर आपने LMI चाहे approve करवा के रखी है प्री approve आपकी LMI है चाहे आपने किसी के name के उपर issue करवाई है और वो आप temporary foreign worker hire करना चाहते हो कहीं से भी इंडिया से किसी अधर country से तो आपकी जो LMI है उसकी validity six month कर दी गी है जी हाँ पहले 12 month था अब उसकी जो validity है वो six month कर दी गी है ये दो बड़े change Canada के immigration minister ने किये हैं कुछ और भी additional changes है बट जो दो main major changes है वो यही है पहला जो visa quota है वो 5% से कम कर दिया गया है आने वाले दिनों में किया जाएगा sorry और जो LMI की date है पहले वो duration period है पहले वो 12 months होता था अब वो six month रह गया है तो see you guys in the next video चैनल को ज़रूर subscribe करना और किसी भी तरहें कि visa filing में help चाहिए या अपनी profile discuss करना चाहते हो तो number यहां पर flash कर रहा है आप हमें contact कर सकते हो thank you